Hello friends, welcome to my channel Anjana's world. Friends, आज हम आपको बताएंगे कि बच्चों के पेट में कीड़े क्यों होते हैं और किस कारण से होते हैं और क्या लक्षण है जिससे आप पहचान कर सकते हैं कि बच्चे के पेट में कीड़े हैं और इसका क्या ट्रीटमेंट है। तो सारी चीज़ें जानते हैं, लेकिन इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में दी हुई छोटी सी बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं कभी भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप पर तुरंत पहुँच सके। चलिए देखते हैं। दोस्तों, यदि बच्चों के पेट में कीड़े होते हैं तो उसे कृमि रोग भी कहते हैं और इससे बच्चे का मानसिक और शारीरिक विकास रुक जाता है। यदि बच्चों को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। यदि उनका बच्चा सही से खा नहीं रहा है या बच्चे का वजन नहीं बढ़ रहा है या बच्चे की अच्छे से ग्रोथ नहीं हो रही है। कुछ पेरेंट्स तो ऐसा भी बोलते हैं कि मेरा बच्चा अच्छे से खाना नहीं खाता है और यदि खाता है तो उसके शरीर में नहीं लगता है, और तो क्या कारण हो सकता है। तो ऐसे में बच्चे के पेट में कीड़ा हो, होने के लक्षण हो सकते हैं। तो यदि बच्चों के पेट में कीड़े हो सकते हैं तो वो बच्चों के स्वास्थ्य पर बहुत ही बैड इफेक्ट डालते हैं, जो बच्चों के लिए बहुत ही हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, बच्चों के पेट में कीड़े कई तरह से हो सकते हैं। ज़्यादातर थ्रेड worm जिसे pinworm भी बोलते हैं और दूसरा टैप worm, ये ज़्यादातर बच्चों के पेट में हो जाते हैं और भी कई तरीके से हो सकते हैं बच्चों के पेट में कीड़े। दोस्तों, जो छोटे बच्चे होते हैं एक साल से लेकर बारह साल तक बच्चे, उन्हें थ्रेड worm यानी pinworm की प्रॉब्लम ज़्यादातर होती है। तो क्या कारण है कि बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं? यदि आप अपने घर को हाइजीन नहीं रखते हैं तो भी एक कारण हो सकता है कि बच्चों के पेट में कीड़े होने का। यदि आपके घर में छोटा बच्चा है तो आपको अपने घर की साफ सफाई रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप घर की अच्छे से साफ सफाई नहीं रखेंगे तो आपके बच्चे को इन्फेक्शन होने के ज़्यादा चांस है। तो इसलिए आप अपने घर को अच्छे से क्लीन रखें। जहाँ बच्चा रहता है, खाता है, खेलता है या सोता है तो उस जगह को अच्छे से साफ सुथरा रखें। यदि आप सफाई नहीं रखेंगे तो इससे धूल के कण बच्चे के हाथ में लगेगा और बच्चा मुंह में रखेगा और इससे बच्चे को कीड़े होने के चांस ज़्यादातर हो सकते हैं। इन बातों का ध्यान जरूर रखें। बच्चों को खाना खाने से पहले बच्चे के हाथ को अच्छे से धोएं और खाने से पहले बच्चे को या शौच जाने के बाद बच्चे को हैंड वॉश जरूर कराएं। और कुछ छोटे बच्चे मिट्टी खाने की आदत होती है तो कुछ बच्चे मिट्टी या सीमेंट की पपड़ी छुड़ा के खाते हैं, इससे भी बच्चों के पेट में worms होने की प्रॉब्लम हो सकती है। कभी-कभी बच्चे गीली मिट्टी में खेलते हैं, मिट्टी को हाथ से छूते हैं और छूने के बाद वो हाथ अपने मुंह में रख लेते हैं और जिससे बच्चों के पेट में कीड़े होने के ज़्यादातर चांस हो सकते हैं। बच्चों को अनकुक्ड फूड देते हैं तो इससे भी कीड़े होने के चांस हो सकते हैं। खाना अच्छे से पका नहीं है और बच्चे को खिला दिया है तो इससे भी बच्चे के पेट में कीड़े होने के चांस हो सकते हैं। यदि आप मार्केट से फल या सब्जियां खरीद के लाते हैं तो उसको अच्छे से धुल लें, तभी आप अपने बच्चों को खाने को दें। यदि आप नहीं धुलेंगे और बच्चे इसको खा लेंगे तो इससे बच्चों को इन्फेक्शन हो सकता है। और तो फल और सब्जी को लाने के बाद इसको अच्छे से धो लें, तभी अपने बच्चे को खाने को दें। और इस बात का ध्यान जरूर रखें, जो भी पानी आप अपने बच्चे को पीने को देते हैं तो वह पानी अच्छे से साफ नहीं है तो भी आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है, आपके बच्चे के पेट में कीड़े होने के चांसेस हो सकते हैं। तो आप अपने बच्चे को बॉयल्ड पानी दें या फिल्टर वाला पानी पीने को दें। और इसलिए हमेशा बच्चे को साफ़ सुथरा पानी दें पीने के लिए। और यदि आपका बच्चा बहुत ज़्यादा मीठा खाता है या नमकीन खाता है या सौंधा खाता है तो इससे भी बच्चे को worms की प्रॉब्लम हो सकती है। आपका बच्चा बहुत ज़्यादा गुड़ खा रहा है या चीनी खा रहा है बहुत ज़्यादा, और यदि नमकीन में मूंगफली है या ऐसी चीज़ें खाता है तो बच्चे को पेट में कीड़े की प्रॉब्लम हो जाती है। आप अपने बच्चे को हर चीज़ डाइट के अनुसार दीजिए, अधिक मात्रा में बच्चे को कोई चीज़ ना दें। बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं तो बच्चों की ग्रोथ रुक जाती है, मानसिक और शारीरिक विकास रुक जाता है, बच्चों को भूख ना लगना और जो बच्चा खाता है बच्चे को पूर्ण रूप से न्यूट्रिएंट नहीं मिलता है। यदि आपके बच्चे के पेट में कीड़े हैं तो कैसे पहचानेंगे और क्या-क्या लक्षण हैं? तो यदि आपके बच्चे के पेट में कीड़े हैं तो बच्चे की जो पॉटी एरिया है ये बहुत ज़्यादा खुजली होगी, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ईचिंग होगी, बच्चा बार-बार हाथ डाल के उसे खुजलाने की कोशिश करेगा और जिससे बहुत ही बच्चे को इरिटेट होता है बच्चा। और ऐसी यदि प्रॉब्लम है तो आप समझिए कि बच्चे के पेट में कीड़े होने के चांस हो सकते हैं। यदि बच्चे के पेट में कीड़े हैं तो ये Symptoms भी हो सकते हैं। बच्चे के पेट दर्द हो सकता है, बच्चे को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, बच्चे को डायरिया हो सकता है, बच्चे को लूज मोशन की दिक्कत हो सकती है, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। यदि आपका बच्चा सोते समय दांत को किटकिटाता है या सोते समय बच्चे के मुंह से लार निकलती रहती है तो ऐसे में भी बच्चे के पेट में कीड़े होने के लक्षण हो सकते हैं। यदि आपके बच्चे के पेट में कीड़े हैं तो बच्चे की पॉटी में बहुत ज़्यादा स्मेल आएगी, बिल्कुल अलग सी बच्चे के पॉटी में बदबू आती है, तो ऐसे में ये लक्षण बच्चे के पेट में कीड़े के हो सकते हैं। यदि ऐसे लक्षण आपको अपने बच्चे में दिखें तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं और अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर करें। यदि आपके बच्चे के पेट में कीड़े की प्रॉब्लम है तो ये मेडिसिन दे सकते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर की सलाह पर ही दें। इस मेडिसिन का नाम एल्बेंडाजोल सिरप है और इसको आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। और एल्बेंडाजोल सिरप आप एक साल से कम उम्र वाले बच्चों को नहीं देना होता है, क्योंकि एक साल से कम उम्र वाले बच्चों को इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है। सिरप को आप एक साल से बारह साल के बच्चे को दे सकते हैं। इस सिरप को आप साल में एक बार दे सकते हैं। यदि आपके बच्चे को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप इसको छः छः महीने के गैप पर भी दे सकते हैं। यदि आपका बच्चा एक साल से छोटा है तो इस सिरप को आपको अपने बच्चे को नहीं देना है। यदि आपका बच्चा दो साल से छोटा है तो आपको इसकी क्वांटिटी हाफ देनी है, यानी पाँच एम एल तक देनी है। और यदि आपका बच्चा दो साल से बड़ा है तो आपको इसकी क्वांटिटी दस एम एल तक आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। और इस दवाई को देने से पहले इस बात का ध्यान ज़रूर रखें, इस दवाई को देने के बाद कुछ भी बच्चे को खाने को नहीं देना होता है। तो इस दवाई को रात में देना होता है, जब बच्चा सोने चले तब इस दवाई को आप अपने बच्चे को दें। उसके पहले आप कुछ मीठा अपने बच्चे को खिला दें, इसके बाद आप अपने बच्चे को इस दवाई को दे दें और जो बहुत ही फ़ायदा करती है। मैंने खुद अपने बच्चों को दिया है। दोस्तों, इस तरह से यदि आपके बच्चे के पेट में कीड़े हो जाते हैं तो आप पता कर सकते हैं कि आपके बच्चे के पेट में कीड़े हैं या नहीं है और आप क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो I hope आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, लोगों के साथ शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.